जनपत साहरन्पुर के गंगो ब्लोग के गाउं जहरा में पानी निकासी की सुईधाने होने के कारण सडके तालाव में कबदिल हो चुके है जहां कई शिकायतों के बाद भी कोई समधान नहीं हो पा रहा है जनबस सरनपुर के गाउं जहरा ब्लो गंगों में पानी निकासी ठप होने से गाउं हुआ चलमगन जिससे ग्रामिड को जिन जीवन अस्तवियस है जहरा में मांसून से पहले हुई बारिश नहीं पोल खोल कर रख दी है ग्रामिड को आरोफ है कि गाउं के तालाब पर अवैद कप जिससे निकासी पूरी तरह से बंध हो चुकी है ग्रामपरदान मुनेश चोधरी ने कतवर्ष तालाब के खुदाई तो कराई लेकिन गबजा धारियों ने कारिया अधर में ही बंद कर दिया यह तालाब पूर्व समय से ही काउड़ों में अंकित नहीं है अरोफ है कि काउं के जोड़ी तालाब में सैक्रो वर्ष पूर्व से पानी जाता था लेकिन उसे किसी भी राजस्व अधिकारी ने तालाब में अंकित नहीं किया जिसका परिणाम आज ग्रामिड भुकत रहे हैं जो आज अस्तित स्वहीन हो चुका है पानी ने सड़क पर तालाब का आकार ले लिया है और सड़कों पर पानी लोगों के घर से होता हुआ किशन तक पहुंचाता है जिसके कारण आज कई घरों में जूले तक नहीं चले मेरे पर पानी का कोई रस्ता ने है पानी के लिया का आज ले जा है जो पानी बार इसका आगा जा रहा था खेस्टर में वाडिक बायन दो लोगों न वो क्यों अपनी खेरी में बाग यहां वह बाग मन अक्सान हो है कि समस्चा है जी कि यहां से नो विगह नंबर एक रास्ता यहां मैं पिछले साल हमारे बड़े प्रदाइंगे हैं उन्होंनों खुदवया दा उसमें कुछ आय समाजिक तक्वन अठाइक लगाए जिए तुरां कुछ खुदवया था पहले चलता रहा है जब से यहां का निकास्ची नहीं है और इससे पहला आज से पहले हैं कोई शिकायत ऐसी नहीं है इसके बाद जब पतलग गए नंबर है जोड़ नहीं है यहां लोगों ने इस पर कभजा करते हैं तोटल को अब पैनी की निकास्ची आप लूज चैनलों पे अकबार में आपने सभी जग है सबने पूरा पैनी तुल्लों के लोगों के घुशा हुआ है खाना पकेने से लोग प्रेसान है बच्चों तक की जहमत है घर से बाएर निकल तो बच्चे को डूबने का खत्रा तो मैं तो सरकार से अगर जो कोई प्रोद करूआ कि इसकी लिए कोई विशेश का